जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का educationkey86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। दोस्तों, बिहार की तरफ से पटना हाई कोर्ट यानी कि ऑनरेबल पटना हाई कोर्ट ने यहाँ पर एक आदेश दे दिया है BPSC की परीक्षा को लेकर। BPSC TRE 3 की चर्चा हो रही है। देखिए, वैसे ही विवादों में रहा है ये परीक्षा, चूँकि इसलिए यहाँ BPSC TRE 1 और 2 के बाद BPSC TRE 3 जो होना था वो अगस्त में होना था अगले साल, लेकिन सरकार बदली और सरकार ने यहाँ पर सत्तासी हज़ार की वैकेंसीज निकाल डाली जो नई सरकार आई। अब तब से ही ये विवाद में है, क्योंकि ये वैकेंसी आनी थी कब, तो अपनी 2024 के अगस्त में ये परीक्षा होनी थी, आनी थी नई बहाली के रूप में, लेकिन इसको पहले ही इंट्रोड्यूस कराया गया, SUPPLEMETRY RESULT नहीं देकर उन छात्रों का इसको पहले ही इंट्रोड्यूस कर दिया गया। पहला तो विवाद यही उठ खड़ा हुआ, बहुत सारे छात्र इसके लिए बोल भी रहे थे कि इतनी जल्दी इसकी बहाली नहीं निकालनी थी, SUPPLEMETRY RESULT को देना था और उन सभी अभ्यर्थियों को सिलेक्शन लेना था जो कि एक दो नंबर से कम हो रहे थे, उनका सिलेक्शन हो सकता था, लेकिन ये आया और विवाद बनाया, विवाद हुआ, इसका फिर एग्जाम डेट घोषित किया गया, फॉर्म भरवा लिया गया, फॉर्म भरवाया गया। तो मैंने उस समय भी एक वीडियो बनाया था, उसमें बोला था आप लोगों को कि ये सिर्फ और सिर्फ जो है इलेक्शन मोड पे जाकर ये बहाली की प्रक्रिया निकाली गई है, इलेक्शन की तैयारियां हो रही है और जो भी कथित पार्टी है यहाँ पर, जो भी अभी तत्काल में पार्टी है, वो चाहती है कि हम भी यहाँ पर जो है नौकरियों का दिखावा करें। लेकिन हुआ क्या यहाँ पर, हुआ ये है आज यहाँ पर कि पटना हाईकोर्ट ने इस पे स्टे लगा दिया। कारण क्या है इसके पीछे वो अलग है, मैं लेकिन आपको बता दूं कि ये अब बहाली पे रोक लग चुकी है। अब जो एग्जामिनेशन डेट का यहाँ पर अपडेट आ रहा था, न्यूज़ आ रहा था कि 20 जून या फिर 10 से 12 जून या फिर 20 से 21 जून का जो डेट आ रहा था, एग्ज़ाम भी पोस्टपोन्ड हो जाएगा। जी हाँ, रद्द तो नहीं कहूँगा मैं अभी, क्योंकि अभी, अ, BPSC इसके ऊपर विचार करेगी और विचार करने के बाद यहाँ पर ये एग्ज़ाम में थोड़ा सा डेट में बदलाव हो सकता है। इसी चीज़ को लेकर यहाँ पर जो है ये मामले सामने आ रहे थे कि 20 से 21 जून तक जो है डेट जा सकता है। अब यहाँ पर चिंता का विषय ये है कि ये बहाली पर रोक लगा दी गई है। ये देखिए, मैं आपको ये पटना उच्च न्यायालय से आया हुआ एक लेटर जो कि ये ऑर्डर है और ये ऑनरेबल, अ, जो पटना हाईकोर्ट ने यहाँ पे ऑर्डर दिया है उसके रिगार्डिंग ये सारी अपडेट आ रही है। और ये जो अपडेट है दोस्तों, ये अपडेट है उनके लिए बिहाफ में जिन Guest Teacher ने यहाँ पर इसको पिटिशनर माना है और Guest Teacher ने इसको पिटिशन बनाया है और यहाँ पे जो है इस बहाली पे जो है, अ, एक नया नोटिफिकेशन जारी को करने को कहा है। क्या है मामला, समझते हैं। यहाँ पे अगर जो भी टीचर बिहार में BPSC के शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन करता है और वो कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस्ड है, तो उनको लेकर यहाँ पर जो है वेटेज मिलना चाहिए, अंकों का वेटेज मिलना चाहिए इस चीज़ पे। तो यहाँ पर जब कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर की बात करते हैं या फिर वैसे जो अति पिछड़ा और पिछड़ा या फिर, अ, एस सी एस टी कल्याण विभाग के जो शिक्षक हैं वो भी एक तरह से शिक्षक हैं यहाँ पे, तो वो भी पढ़ा रहे हैं, तो उनको भी यहाँ पर वेटेज मिल रहा है अंकों का। अंकों का कहने का मतलब है कि एक्सपीरियंस के ऊपर जो है यहाँ पर वेटेज मिल रहा है। अब हर साल का जो एक्सपीरियंस है उसके ऊपर आपको पाँच अंक देय होगा। दो साल का एक्सपीरियंस है तो आपको दस अंक दिया होगा, तीन साल का एक्सपीरियंस है तो पंद्रह, और चार साल का अंक है तो आपको बीस, और पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आपको पच्चीस अंक यहाँ पर जो है बोनस के तौर पे मिलेगा। ये चीज़ें हैं यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर जो है ये इस कॉलम को नहीं जोड़ा गया और ख़ासकर जो है Guest Teacher को भी इसमें शामिल नहीं किया गया, क्योंकि जो पिटिशनर बने हैं वो Guest Teacher के ही तौर पे कार्यरत है। और यहाँ पे देखिएगा तो ये सारा मामला सब कुछ लिखा हुआ है, ये जो ऑर्डर आया है इसमें, और इसमें जो है सारी जानकारियाँ आपको देखने को और पढ़ने को एक एक करके मिलेंगी। और और इस मामले पे देखिए, अगर आप इस नोटिफिकेशन को यहाँ से पढ़िएगा, पैरा नंबर थ्री भी पढ़ लीजिएगा, तो इसमें नोटिफिकेशन में कहीं भी जिक्र नहीं किया गया है कि एक्सपीरियंस टीचर को यहाँ पर जो है वेटेज दिया जाए उनके उनके मार्क्स में। ठीक है, यहाँ पर देखिएगा, for the issues of the writ for the nature of the mandamus the directly commanding the respond authorities concern to grant five marks per year and the maximum twenty five marks. ये जो है बात हो रही है यहाँ पर कि आपको मार्क्स जो है मिलने चाहिए अलग से, पाँच मार्क्स जो है आपके एक्सपीरियंस के आधार पे आपको यहाँ पे देना चाहिए हर एक साल का। यहाँ पर देखिएगा of the preference weightage in the advertisement number सत्ताईस दो हज़ार तेईस। अब ये सत्ताईस दो हज़ार तेईस जो है BPSC TRE 3 का नोटिफिकेशन है और इसके रिगार्डिंग जो है यहाँ पर ये अपडेट दिया गया है जो कि चार नवंबर 2023 को ये जारी किया गया। Published by the Bihar Public Service Commission. चूँकि देखिए BPSC जो है खुद एक यहाँ पर जो है संवैधानिक बॉडी है यहाँ पर सरकार की, तो इसमें इनको जो है सुनवाई के लिए बोला गया और ये देखा गया कि एंड बोला गया है कि इस रिक्रूटमेंट में, इस प्रोसेस में इस नियमावली को क्यों नहीं आखिर जोड़ा गया, ये जो है यहाँ पर अपडेटेड है। अच्छा, ये जो पिटिशनर बने हैं ये कौन है? तो ये 2018 के Guest Teacher हैं, 2018-19 के, समझिएगा। तो इनको बेनिफिट मिलना चाहिए, क्योंकि इनका कहना है कि जब कॉन्ट्रैक्ट टीचर जो होते हैं, जो कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर बहाल हुए हैं, लाइक नियोजित शिक्षक भी हो सकते हैं वो, तो जब उनको वेटेज मिलेगा यहाँ पर तो हमें क्यों नहीं, इनका कहने का ये मतलब है। तो यहाँ पर BPSC जो है ये ध्यान रखिएगा, यहाँ पर अपडेट कर रही है आप लोगों को। और अपकमिंग टीचर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन को लेकर guest teacher who has appointment through the resolution issued invite the memo number इक्यावन dated at the twenty fifth of January 2018। तो ये मामला मैं आपको एक बार फिर से थोड़ा सा दिखला देता हूँ, ये रिट जो है जारी किया गया है किस बिहाफ पे, ये देखिएगा। तो ये मामला है यहाँ पर, ये राजीव रंजन, राजीव प्रसाद सिंह रंजन जो है महानिदेशक को ये लिखा गया है और ये पूरा विषय यहाँ पे जोड़ा गया है। ये 2018 का ही मामला है कि माध्यमिक शिक्षा के अंतर्गत जिला परिषद और विभिन्न नगर निकायों में जितने भी राजकीय, राजकृत और राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा के अभियान के अंतर्गत उच्च माध्यमिक यानी ये ये जो मैटर है दोस्तों इलेवन ट्वेल्थ के शिक्षकों का है है ना? और माध्यमिक विद्यालयों में अतिथि शिक्षकों की सेवा निर्धारित प्राथमिक पर उपलब्ध कराने के संबंध में ये जारी हुआ। इसके साथ इसको संलग्न किया गया इस लेटर को भी। फिर उसके बाद जो एक और विषय बना यहाँ पर कि राज्य के माध्यमिक शिक्षा के अंतर्गत जितने भी जिला परिषद, विभिन्न नगर निकायों के राजकीय और राजकीकृत और राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षक अभियान के अंतर्गत जो उत्क्रमित शिक्षक है, उत्क्रमित शिक्षक उनको कहते हैं यहाँ पे, जो कि पहले टेंथ तक स्कूल था, वो उसको प्लस टू तक कर दिया गया। तो वैसे उच्च विद्यालयों में शिक्षक नियोजन होने हेतु स्वीकृत और रिक्त पदों पर अंग्रेजी, गणित और भौतिकी, रसायन, प्राणी शास्त्र, विज्ञान शास्त्र और वनस्पति शास्त्र के लिए अतिथि शिक्षकों का सेवा निर्धारित प्राथमिक पर उपलब्ध कराने की स्वीकृति के संबंध में ये सारी चीज़ें जोड़ के दी गई। और देखिए मामला जो है ना, करीब चार हज़ार दो सौ संतावन शिक्षकों का यहाँ पर जो विषयवार यहाँ पे दिया गया था और इनके बारे में भी जिक्र है इस पिटीशन में जो ये आपका ऑर्डर आया है इसमें। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि इसमें साथ में इस लेटर में संलग्न किया गया है। फिर यहाँ पे मामला आया कि इसके प्राथमिक पर लेने के संबंध में, यानी कि जो वेतन मिल रहा है उनके संबंध में, ये भी मैटर था, इसको भी हमने आगे आपको बताया हुआ है, ठीक है। अब ये जो सत्ताईस चार दो हज़ार अठारह का मैटर है, इसमें माध्यमिक शिक्षा के अंतर्गत जिला परिषद और विभिन्न नगर निकायों के अवस्थित राजकीय, राजकीकृत और राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान के अंतर्गत जो उच्च माध्यमिक विद्यालय यानी इलेवन ट्वेल्थ में अतिथि शिक्षक की सेवा निर्धारित के प्राथमिक पर, है ना, उपलब्ध लिए जाने और माध्यमिक शिक्षा में संबंधित अन्य विषयों के संबंध में प्रधान सचिव और शिक्षा विभाग के अध्यक्षता से अध्यक्षता में जिला शिक्षा पदाधिकारी की एवं सभी जिला कार्यक्रम पदाधिकारी के साथ हुई बैठक की कार्रवाई हुई है, जिसमें ये भी बातें रखी गई हैं। और इस चीज़ को लेकर जो है पिटिशनर जो है यहाँ पे गए कि हमें भी यहाँ पर जो है अतिथि शिक्षकों के प्रपत्र को भी यहाँ पे लिया जाए। और चूँकि देखिए यहाँ पर एक बात और बता दें आपको कि जो अतिथि शिक्षक थे यानी Guest Teacher थे जो लोग, है ना, वो BPSC TRE का एग्ज़ाम वन में भी नहीं दे पाए, टू में भी नहीं दे पाए। उसके पीछे भी क्या कारण था कि उस दौरान यहाँ पर जो भी टीचर थे, है ना, एक्चुअली BPSC TRE 2 के दौरान ये ज़्यादातर हुआ कि जितने भी लोग कार्यरत शिक्षक थे, Guest Teacher, उनको बहुत ही कड़ी कार्रवाई के साथ उनको स्कूल मैनेज करने को कहा जाता था, एक दिन भी छुट्टी नहीं मिलती थी। और उस दौरान जो है ये सारी परीक्षाएं हुई टी एस टी ई टी का और BPSC का, जिसमें को पार्टिसिपेट भी नहीं कर पाए। इस मांग को भी लेकर उन्होंने कई बार मांग उठाई कि उनको भी मौका दिया जाए भाई, उनको भी इस एग्जाम में बैठने का मौका दिया जाए या फिर इस एग्जाम को कंडक्ट करवाया जाए कि उनको भी ये आवेदन करने का यहाँ मौका मिल सके या एक्सपीरियंस के आधार पर ही उनको कुछ प्रेफरेंस मिल जाए यहाँ पे। तो उन सभी चीज़ों को लेकर ही ये सारी चीज़ें यहाँ पर रची, यहाँ पे बताई गई। और ये जो है मामला कोर्ट में भी पहुँचा था और बहुत सारे मामले हैं जो अतिथि शिक्षकों के मामले कोर्ट में हैं, लेकिन ये मैटर 2018 का है दोस्तों, जिसमें कि इसमें ये बातें यहाँ पे आई है निकल कर कि मेमो संख्या जो इक्यावन है, जो कि 25 एक 2018 को ये जारी हुआ है, जिसमें कि एनेक्सचर वन में लिखा गया है to this writ application issue by the secretary education department government of Bihar Patna under the order of honourable government of Bihar के इसकी यहाँ पर ये चीज़ें लिखी गई BPSC की तरफ। तो BPSC को तो यहाँ पे जो है चीज़ें यहाँ पे दोस्तों सामने आई और ये देखिएगा तो BPSC ने बोला है कि इस पे रिस्पॉन्ड करते हुए कि the appointment of the school teacher by the by which five marks per year as a maximum twenty five marks, मतलब कि पाँच मार्क्स हर हर साल का इनको दिया जाए एक्सपीरियंस का, और ये पाँच साल तक का एक्सपीरियंस का यहाँ पे मार्क्स इनको बेनिफिट मिले, इनको प्रेफरेंस मिले इस चीज़ का। जो Guest Teacher हैं, जो कॉन्ट्रैक्ट टीचर हैं, या फिर जो मेनली Guest Teacher हैं जिन्होंने ये आवाज़ उठाई है इस चीज़ को लेकर। और इन्होंने ये भी कहा है कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जो बैकवर्ड क्लास और एक्सट्रीम बैकवर्ड क्लास की वेलफेयर डिपार्टमेंट की तरफ से जो वैकेंसी निकाली जाती है, उन शिक्षकों को यहाँ पर जो है फाइव मार्क्स का जो है वेटेज मिलता है। ये सारी बातें यहाँ पे लिखी गई हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें उनको मिलती है तो हम क्यों नहीं, मतलब Guest Teacher क्यों नहीं। तो Guest Teacher को भी यहाँ पर जो है ये जो आपका रिजल्ट आया था BPSC का, तो उसमें SUPPLEMETRY RESULT में भी इनको फेवर देना चाहिए था, नहीं दिया गया। फिर उसके बाद ही यहाँ पर इनको ये इन्होंने आवाज़ उठाया और ये मामला है। तो जब अगली बहाली का मैटर आया दो TRE 3 का, तो उसमें इन्होंने कहा कि हमें मौका दिया जाए, हमें इसका प्रेफरेंस भी मिलना चाहिए। इस चीज़ को लेकर यहाँ पे ये कोर्ट का रास्ता देखें और अब यहाँ पे जो है कोर्ट ने यहाँ पे जो है फाइनली इस पे स्टे लगा दिया है इस बहाली की प्रक्रिया पर। और जब तक अब इस चीज़ को BPSC जो है क्लियर नहीं करती है तब तक जो है यहाँ पर आ, यहाँ पर तब तक जो है मामला क्लियर न होकर नोटिफिकेशन जो है फिर से आ, आ नहीं सकता। और आप लोग यहाँ पर आवेदन जो किए हैं छात्र, अब इंतज़ार कर सकते हैं, तब तक इंतज़ार कर सकते हैं जब तक कि इसका नया एग्जामिनेशन का डेट नहीं दिया जाएगा। कुछ और भी मैटर को यहाँ पे रखा गया है जिन मैंने उस लेटर में बात किया है कि करीब 4200 ऐसे शिक्षक हैं English, mathematics, physics, chemistry, zoology और बॉटनी वाले, जिनको कि यहाँ पर जो सैलरी मिल रही थी पर डे एक हज़ार रुपये और मैक्सिमम पच्चीस हज़ार रुपये इनको मिलना था। इस चीज़ के ऊपर भी इन्होंने बात रखी है कोर्ट में, इसका भी ध्यान रखा जाए और इनको जो है पैसे इनका दिया जाए जो इन लोगों ने काम किया है इसके ऊपर। तो ये मैटर भी यहाँ पे रखा गया है इस चीज़ को, और इसका भी सुनवाई हुआ है, इसका भी कुछ ना कुछ अपडेट आया है यहाँ पे। तो आप लोग चेक कर सकते हैं जो भी Guest Teacher हैं। और भूतपूर्व सैनिक की जो विधवा हैं या फिर उनके मेधा अंक है, दस अंकों का अतिरिक्त वेटेज यहाँ पे दिया होगा, इसमें भी इनकी बातें भी कही गई है। और हर साल के लिए पाँच मार्क्स आपको मिलेगा, एक्सपीरियंस का मिलेगा, ये ध्यान रखिएगा।
BPSC has publish advertisement सत्ताईस दो हज़ार तेईस डेटेड ऑन द चार नवंबर दो हज़ार तेईस which is the seventy thousand six hundred twenty two post of the school teacher जो इन्होंने अभी हाल ही में जारी किया है। एक्चुअली ये सतासी हज़ार वैकेंसी है, ठीक है, लगभग सतासी हज़ार है। तो ये खासकर जो है बात हुई है कि उन टीचर्स के लिए उसमें ये बोला है कि इस प्रोसेस को जोड़ा जाए, इस एडवर्टीजमेंट को जोड़ा जाए, इसमें एडवर्टीजमेंट में जोड़ा जाए कि पाँच मार्क्स आपको मिलेगा और हर साल का एक्सपीरियंस के आधार पे पच्चीस मार्क्स तक मैक्सिमम आपको मिल सकता है। और ये अगर जोड़ा जाता है as per the rule of backward class, extreme backward class class welfare department की तरह ही जैसे उनको बेनिफिट मिल रहा है उसी तरह इनको भी मिलना चाहिए इस बहाली में। तो ऐसी स्थिति में जो है ये बहाली तब तक के लिए इस पर रोक लगाई जाती है, स्टे लगाया जाता है, ये यहाँ पर अपडेट करके दे दिया गया है, ठीक है। तो ये जानकारी आपको यहाँ से देखने को, पढ़ने को और मिल जाएगी। और नीचे आएंगे तो लास्ट में यहाँ पे ये चीज़ें बोला भी गया है कि तब तक ये बहाली की प्रक्रिया जो है स्टे मानी जाएगी, मतलब है ना, गवर्नमेंट जो है इसमें जब तक आपको हस्तक्षेप करेगी और BPSC एक खुद एक संवैधानिक बॉडी है और ये जब तक यहाँ फैसले नहीं लेती है तब तक इस बहाली की प्रक्रिया को हम लोग स्टे लगाते हैं। तो ये स्टे है। अब BPSC कोर्ट जाएगी, हो सकता है कि मामला सुप्रीम कोर्ट तक जाए, हो सकता है कि मामला सुप्रीम कोर्ट जाने के बाद यहाँ पर जो है सब कुछ सामने आए और फिर उसके बाद जो है ये आपका एग्ज़ाम का डेट है। लेकिन अगर ये चीज़ें सब तेज़ी में हुई तो एग्ज़ाम का डेट जुलाई या अगस्त में अब जाने का संभावना दिख रहा है BPSC TRE 3 का। और BPSC TRE 3 पे अभी फ़िलहाल रोक है। जय हिंद।